दोस्तों, कुछ दिन पहले हमने अपने YouTube channel पे एक वीडियो अपलोड किए थे। इस वीडियो में हमने आपको बताया था कि कैसे आखिर आपका मोबाइल फ़ोन कहीं चोरी हो जाता है या किसी कारणवश कहीं गुम हो जाता है, तो आप इस अपने मोबाइल फ़ोन का कैसे ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हो ताकि आपका मोबाइल फ़ोन मिल पाए। आपने इस वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, साथ ही साथ बहुत लोगों का यहाँ पर क्वेश्चंस है कि क्या आखिर हम यहाँ पर कंप्लेन कर देते हैं ऑनलाइन तो मेरा फ़ोन वापस मिल जाएगा, या अगर वापस मिल भी जाएगा तो वो फ़ोन हमको कितने दिन में वापस मिलेगा। ये कंप्लीट हम जानकारी आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी आपको बताएंगे कि आखिर आपका फ़ोन को चोर कैसे चोरी करके छुपाना चाहता है, साथ ही साथ पुलिस इस फ़ोन को कैसे ट्रैक करता है। हम इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देंगे। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल होगा। कंप्लीट डिटेल में हम आपको बताएंगे ताकि आपका सारा क्वेश्चंस का आंसर मिल जाए। वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ आप लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और पूरी जानकारी आपको हम इस वीडियो में देते हैं। चोर जिस मोबाइल को चोरी करता है बेसिकली उस मोबाइल को भुलाना चाहता है कि किसी भी प्रकार से यहाँ पर जिनका मोबाइल फ़ोन है वो इस फ़ोन को भूल जाए। वो क्या करते हैं, जैसे ही इस फ़ोन को वो पाते हैं या फिर कहीं चोरी करते हैं, उस फ़ोन को सबसे पहले वो स्विच ऑफ करते हैं। साथ ही साथ आपका जो सिम रहता है लगा हुआ, उस सिम को निकाल कर वो फेंक देते हैं। उसके बाद वो सोचते हैं कि अगर ये मोबाइल फ़ोन आपका स्विच ऑफ रहेगा कुछ दिनों के लिए, मान लीजिए 1 महीना 2 महीना के लिए, तो बेसिकली ये ऑनर यानी कि जो आपका मोबाइल फ़ोन चोरी हुआ वो इस फ़ोन को भूल जाएंगे और फिर बाद में हम ऐसा यूज़ करने लगेंगे। पहले क्या होता था, आपका जो मोबाइल फ़ोन होता था वो काफ़ी महंगा नहीं होता था और बेसिकली सभी लोग यहाँ पर बेसिक फ़ोन का यूज़ करते थे, जैसे कि आपका कीपैड फ़ोन हो गया। तो यहाँ पर वो सोचते थे कि हम पुलिस पर कंप्लेन करेंगे, फिर बहुत ज़्यादा प्रोसेस होगा, फ़ोन मिलेगा कि नहीं। पहले चांसेस होता ही नहीं था फ़ोन मिल पाएगा, बट अब ऐसा नहीं होता है। अगर किसी का फ़ोन चोरी होता है तो सबसे पहले वो जाकर पुलिस में कंप्लेन करते हैं। और आपको भी मैं यही बोलता हूँ, अगर आपका फ़ोन चोरी होता है तो सबसे पहले आप जाकर पुलिस पे कंप्लेन करो ताकि आपका फ़ोन से या फिर आपका जो सिम है उसका आपका मिसयूज़ ना हो पाए। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ पर सिम प्रोवाइडर के पास जाएंगे। जैसे कि आपके मोबाइल फ़ोन पर जियो या एयरटेल का सिम लगा होगा, ठीक है। आप इस सिम को जाकर तुरंत न्यू इशू करवा लेंगे ताकि आपका जो पहले वाला सिम है वो आपका ब्लॉक हो जाए या बंद हो जाए, ताकि उस सिम से आपका कोई मिसयूज़ ना हो पाए। नहीं तो अगर एक बार मिसयूज़ हो जाता है तो फिर आपके लिए एक बड़ा प्रॉब्लम और भी खड़ा हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपना सिम को बंद कराएं और उसके बाद अपना यहाँ पर कंप्लेन करो। दोस्तों, चोर यहाँ पर दूसरा उपाय ये लगाते कि आपका जो मोबाइल है उसका किसी भी तरह से IMEI number को चेंज कर देना, बट ये अभी के टाइम पे पॉसिबल नहीं है। आपको मैं बता दूं, पहले का जो मोबाइल फ़ोन होता था वो इतना स्मार्ट नहीं होता था, उतना सिक्योरिटी उनका हाई लेवल का नहीं होता था। यहाँ पर वो चोर लोग क्या करते थे, जैसे ही आपका फ़ोन चोरी हुआ वो तुरंत ही ले जाकर लोकल के कोई शॉप्स में जाकर कनेक्ट कर लेते थे और वहाँ पर सॉफ्टवेयर के मदद से आपके फ़ोन का IMEI number को क्लोन कर लेते थे या फर्जी तरीका से एक नया IMEI number को जनरेट कर लेते थे। बट अभी के टाइम में ये पॉसिबल बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं आपको बता दूं, जितने सारे अभी स्मार्टफोन आ रहे हैं उनका सिक्योरिटी काफ़ी हाई है। एडवांस टाइप के स्मार्टफोन यहाँ पर क्रिएट किए जा रहे हैं सभी कंपनी की तरफ से। और यहाँ पर गवर्नमेंट का भी जो डेटाबेस है वो काफ़ी स्मार्ट हो चुका है। अगर वो मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए किसी भी तरह से आपके फ़ोन का IMEI number को क्लोन कर देता है, तो जैसे ही वो यहाँ पर अपना सिम को इंजेक्ट करेगा इस पर या ऑन करेगा मोबाइल फ़ोन को, तो गवर्नमेंट के पास इनका डेटा चल जाएगा। और गवर्नमेंट के पास इनका डेटा नहीं होगा तो पुलिस उनको तुरंत यहाँ पर ट्रेस कर लेगा और वो फ़ोन आपका ट्रेस होकर पकड़े जाएंगे। तो बिल्कुल ये भी आपका जो चोर अगर उपाय लगाएंगे तो यहाँ पर फ़ोन को भी नहीं रख सकते हैं। तो ये भी इनका यहाँ पर जो ऑप्शन है वो चोर का नहीं काम करेगा। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आखिर आपके मोबाइल फ़ोन को पुलिस कैसे ट्रैक कर पाती है। इससे पहले आपको समझना पड़ेगा कि IMEI number क्या होता है। आपका जो मोबाइल फ़ोन है आपके बॉक्स में दो IMEI number लिखा हुआ होता है। बेसिकली आपके फ़ोन में दो सिम कार्ड लगते हैं, इसके लिए आपको दोनों सिम कार्ड के लिए यहाँ पर दो IMEI number दिए जाते हैं। आप इस तरह से समझ सकते हो जैसे कि आपका आधार कार्ड है, आपके आधार कार्ड और आपके फादर के आधार कार्ड, दोनों का आधार कार्ड में नंबर आप देखोगे 12 डिजिट का, वो यूनिक होता है। इसी तरह से आपके मोबाइल फ़ोन पर जो IMEI number होते हैं वो बेसिकली दूसरे फ़ोन से काफ़ी यूनिक होते हैं और इसी के मदद से पुलिस भी इस आपके फ़ोन का ट्रैकिंग कर सकते हैं या फिर पता लगा सकते हैं कि आपके फ़ोन कहाँ पर है। एग्जैक्टली आपका जो ट्रैकिंग सिस्टम जो काम करता है वो आपके IMEI number पे ही बेस्ड होता है, दूसरा कोई उपाय मोबाइल फ़ोन को ट्रैक करने का नहीं होता है। दोस्तों जो पुलिस आपके फ़ोन को ट्रैक करती है उस मेथड का नाम है ट्रायंगुलेशन मेथड। यहाँ पर आपके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो जाता है कि आपका फ़ोन इस मेथड से जब ट्रैक किए जाएंगे या पुलिस ट्रैक करेगी तो आपका फ़ोन ऑन कंडीशन में होना चाहिए। इसीलिए देखा गया है कि फ़ोन चोरी होने के बाद बहुत टाइम के बाद आपका फ़ोन मिलता है। एग्जाम्पल के लिए मैं बता दूं, कुछ ही दिन पहले जब लॉकडाउन लगे थे 2020 में, मेरा फ़ोन रोड में मैं जा रहा था, वहाँ पर वो चोरी करके भाग गए। बेसिकली आप विश्वास नहीं करोगे, 6 मंथ के बाद उस फ़ोन को ऑन करता है, उसके बाद यहाँ पर पुलिस उस फ़ोन को ट्रैक कर पाता है और फाइनली उस फ़ोन को हम यहाँ पर पुलिस के द्वारा रिकवर किया जाता है और हमको मिल पाता है। तो आप समझ के देखो कि कितना टाइम लग जाता है अगर एक फ़ोन चोरी होता है तो उसके बाद यहाँ पर ट्रैकिंग करना। बेसिकली इस ट्रैकिंग सिस्टम में ये होता है कि जैसे उस फ़ोन को ऑन करते, आप फ़ोन को जैसे ही चोर ऑन करेगा या फिर चोर कहीं सेल कर देता है तो वो ऑन करेगा, तो जाहिर सी बात है कि उसमें आपका सिम लगाएगा। ऐसा तो है नहीं कि फ़ोन जो चोरी किया है फ़ोन चोर तो फिर उसको खिलौना की तरह यूज़ करेगा, उसको यूज़ ही नहीं करेगा। तो जैसे ही वो यूज़ में लाते हैं अपने फ़ोन को, तो वो आपका ट्रैकिंग सिस्टम में गवर्नमेंट की तरफ से जो ट्रैकिंग सिस्टम बनाए गए वो ट्रैकिंग पे लगे होते हैं। जैसे ही वो यहाँ पर फ़ोन को ऑन करते तो तुरंत यहाँ पर उनको पता चल जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि जैसे कि आपका फ़ोन जो होता है वो अलग अलग नेटवर्क से कनेक्ट होते हैं, तो फिर वहाँ देखते हैं कि यहाँ पर जो फ़ोन है वो कहाँ पर ऑन हुआ है। बेसिकली वहाँ पर आपका करंट लोकेशन चले जाता है उसके पास, ताकि वो एग्जैक्ट लोकेशन से उनको पकड़ पाए। साथ ही साथ आपके जो फ़ोन पे सिम लगे होते हैं, जो चोर यहाँ पर सिम लगाकर ऑन करते हैं, तो बेसिकली उस सिम का डिटेल पूरा गवर्नमेंट के पास यहाँ पर चले जाता है, यानी कि जो ट्रैकिंग सिस्टम है वहाँ पर चला जाता है और उससे यहाँ पर पूरा डिटेल जो है सब्सक्राइबर का गवर्नमेंट के पास होता है और उसी से यहाँ पर आपको पकड़ पाते हैं। आप जब कभी सिम लेने हुए होंगे तो आपको पता होगा वहाँ पर आपको वैलिड आईडी कार्ड मांगा जाता है, उसमें आपका आधार कार्ड होता है या पैन कार्ड होता है या फिर ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी देते हैं सिम चालू करने से पहले। इसीलिए आपको मांगा जाता है ताकि आपका बाद में कुछ मिसयूज हो तो आपको पकड़ सके। तो बेसिकली आप इस चीज़ को आशा है कि समझ गए होंगे कि कैसे ट्रैक होता है आपका फ़ोन को पुलिस के द्वारा। आप लोग का सवाल ये होगा कि मेरा फ़ोन कब तक मिल सकता है। तो देखिए आपको मैं समझा रहा हूँ, जैसे मान लीजिए आपका फ़ोन चोरी हो जाता है तो आप कंप्लेन करते हो। मैं आपको यही बोलता हूँ कि आप एक दूसरा फ़ोन ले लो, क्योंकि बिना फ़ोन का अगर आपका काम नहीं चलता है तो आपके लिए फ़ोन कंपलसरी है। आप एक नया फ़ोन ले लो, जो भी आप फ़ोन ले सको, क्योंकि देखो ट्रैकिंग जो आपका होता है वो काफ़ी लेट से होता है। जो चोर फ़ोन को चोरी करके लेके जाते हैं वो मैनली स्विच ऑफ करके रख देते हैं, अगर वो ऑन करते तो तुरंत यहाँ पर ट्रेस्ट हो ही जाएगा। बट यहाँ पर जो चोर होते हैं वो चालाक होते हैं और फ़ोन को बेसिकली वो ऑफ करके रख देते हैं, जिससे कि ट्रैक नहीं किया जा सकता है। तो आपको बेसिकली वेट करना पड़ेगा जब तक आपका फ़ोन ऑन नहीं हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको सवाल का जवाब मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि जब तक आपका फ़ोन ऑन नहीं होता है तब तक आपका फ़ोन ट्रैक नहीं किया जा सकता है, और आपका फ़ोन अगर ट्रैक नहीं किया जाएगा that means आपका फ़ोन रिकवर नहीं होगा। तो आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। ये आपका टाइम अलग अलग हो सकता है। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपका अगर फ़ोन चोरी होता है तो कल ऑन हो जाता है, आप कंप्लेन किए हो या फिर CEIR पे रजिस्टर किए हो तो आपका फ़ोन तुरंत मिल जाएगा। अगर मान लीजिए कि आपका चोर जो फ़ोन को चोरी किया है वो फ़ोन का आपका 6 मंथ या 3 मंथ या फिर 2 मंथ ऑन ही नहीं करता है, तो बेसिक सी बात है कि आपका फ़ोन ट्रैक हो ही नहीं पाएगा। तो आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। आप चाहोगे कि तुरंत खोज लेंगे तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपको वेट करना पड़ेगा। That means आपका टाइम अलग अलग हो सकता है। वैसे भी देखो अगर आपका फ़ोन चोरी हो गया तो आप क्या कर सकते हो, आप कंप्लेन करो। जो आपका यहाँ पर ट्रेडिशन तरीका है खोजने का वो यहाँ पर पुलिस पूरी तरह से ट्राई करेगा कि आपको फ़ोन का खोज कर वो आपको दे दे। दोस्तों किसी भी कंडीशन में जो चोरी का फ़ोन है वो चोर आपका नहीं रख पाएगा। इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, अभी तक अगर आप अपने चोरी वाले फ़ोन का कंप्लेन रजिस्टर नहीं किए हो तो आप जल्दी से जाकर CEIR के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर कंप्लेन कर दो ताकि आपका फ़ोन ट्रैक हो जाए। दोस्तों CEIR portal का बनाने का मेन जो यहाँ पर मोटिव था गवर्नमेंट का वो यही था कि किसी भी तरह से मोबाइल फ़ोन का चोरी का कम करना या पूरी तरह से ख़त्म करना। ठीक है, अगर एक बार अपना मोबाइल फ़ोन चोरी का कंप्लेन अगर CEIR के ऑफिशियल वेबसाइट पर कर देते हो तो आपका मोबाइल फ़ोन आशा है कि आपको मिल ही जाएगा। बस थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट आपको बिल्कुल वेट करना है। दोस्तों अगर CEIR के ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो टोटल इनके तरफ से जो मोबाइल ब्लॉक किए गए हैं वो 6,22,356 मोबाइल ब्लॉक किए गए, यानी कि इतना मोबाइल चोरी हुआ है तो इनका यहाँ पर कंप्लेंट रजिस्टर किया गया है और सक्सेसफुली यहाँ पर इनके तरफ से ब्लॉक किया गया है। वहीं अगर हम बात करें कि कितने सारे मोबाइल का यहाँ पर रिकवर किया गया है तो आप यहाँ पर देख लो मोबाइल जो ट्रैश्ड किए गए हैं वो 2,72,051 मोबाइल को अभी तक यहाँ पर ट्रैश्ड भी किए गए हैं, यानी कि यहाँ पर वो मोबाइल पूरी तरह से पुलिस की तरफ से ट्रैश कर लिया गया, ठीक है। अब देखो अगर यहाँ पर आप आइकॉन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर स्टेट वाइज अगर इंडिया में बात करें तो कितने सारे मोबाइल ब्लॉक हुए हैं, उसके साथ साथ कितने मोबाइल ट्रेस्ड हुए और कितने मोबाइल को रिकवर कर पाए, ठीक है। क्योंकि ट्रैश करना सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं होता, उसके साथ साथ उनको अगर रिकवर जब तक नहीं करेंगे तब तक आपको मोबाइल फ़ोन नहीं मिल पाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डेटा काफ़ी बड़ा है और बहुत अच्छा इनिशिएशन यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से CEIR official website के लॉन्च होने के बाद यहाँ पर हो रहा है। काफ़ी अच्छा यहाँ पर देखो अगर आप एक बार कंप्लेन कर देते हो तो बेसिकली आपका फ़ोन यहाँ पर किसी भी हाल में मिल ही जाता है। दोस्तों आशा है कि इस वीडियो में कंप्लीटली आपको पता चल गया होगा कि आखिर आपका मोबाइल फ़ोन अगर चोरी होता है तो कितने दिन में आपको मिलेगा। साथ ही साथ ये भी आपको पता चल गया होगा कि पुलिस मोबाइल फ़ोन का आपका चोरी वाले फ़ोन को कैसे ट्रैक करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लाते रहें। मिलते हैं एक नए वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।